कि बिस्मिल्लाहिर्ण रहीम आज हम डिस्कुस करते हैं साइको एक्टिव ड्रग्स को सबसे पहले तो एक बात जो जहन में बिठाने वाली है वह है कि कि अब्सक्राइब इस वर्ड यूज मैडिसन कोई किसी किसम की मैडिसन यूज कर रहे हैं लेकिन अलमॉस्ट सारे लोग जो हैं वो मैडिसन जूज करते हैं अब भॉक्षार हो जाता है तो आप पैनडॉल ब्रॉफन यह किस तरह का अगर पीन है तो पेंडिलीवर यूज कर यूज कर रहे हैं और इसके लाब और बहुत सारी मैडिसन जो अपनी एक है एक है एल्थ से रिलेटेड़ हैं उनको यूज करते हैं लोग लेकिन मैडिसन भी दो तरह की होती है एक वो मैडिसन जो आपकी जनरल मैडिकल कंडिशन के साथ डिल करती हैं जिनको डॉक्टर्स करते हैं वो ड्र750 जो जरूरी हैं आप की सिहत को बरक्रार रखने के लिए और उनका तो आपके को चौन अद्वियात जो आपके consciousness के effect कर रहे हैं आपके perceptual processes को effect करती हैं उनको हम psycho active drugs कहते हैं psycho active drugs basically वो आपके emotions आपके behavior आपके consciousness आपके perceptual process को disturb करती हैं तो most of the time हम नहीं जानते लेकिन अगर हम अपनी रोजमरा जिंदगी के बारे में सोचें तो जब हम cigarette पीते हैं तो cigarette में भी psycho active drug nicotine की शकल में मौझूद होती है इसी तरह जब हम coffee पीते हैं तो coffee में भी जो psycho active drug जो caffeine की सूरत में मौझूद होती है जो आपकी जो central nervous system को effect कर रही होती है although बहुत ज्यादा effect नहीं कर रही होती आगे drugs की भी एक्साम हैं लेकिन जो कुछ drugs ऐसी हैं जो आपके जो cns central nervous system है उसको effect करते हैं और इसी तरह चौकलेट्स जब आप खाते हैं उसके अलावा चाय पीते हैं उसके रावा soft drinks पीते हैं तो इन तमाम चीजों में भी caffeine मौझूद होती है कि psycho active drug करती के हैं basically यह आपके central nervous system को या तो उनकी cns के activity को enhance कर देती हैं आपकी concentration बढ़ा देती हैं आपका जो alertness आए वो आपका बढ़ा देती हैं या यह यह central nervous system के activity को depress कर देती हैं slow down कर देती हैं तो यह है psycho active drugs आगे हम अगले lecture में discuss करेंगे कि psycho active drugs की कौन सी classes होती हैं किस किस class में कौन कौन सी अदवियात होती हैं यह हम इंशालला अगले lecture में इसको discuss करेंगे